1986 में दूरदर्शन का ये मासूम बालक कितने लोगों को याद है? ये बालक का नाम क्या था? और ये धारावाहिक 1943 में लेखक आर के नारायण ने एक पुस्तक लिखी थी। उसमें छोटी छोटी कहानियों का एक संग्रह था और वो पुस्तक के बेस पर 1986 में कन्नाडा के डायरेक्टर और एक्टर शंकर नाग ने ये malgudi days का डायरेक्शन किया था। malgudi days के टोटल चार सेशन आए थे और चौवन फिफ्टी फोर एपिसोड टेलीकास्ट हुए थे। और सबसे पहला एपिसोड 24 सितंबर 1986 को दूरदर्शन में आया था। संगीत इतना मधुर था कि म्यूजिक सुनते ही हम आज भी म्यूजिक सुनते हैं तो उनकी पुरानी यादों में खो जाते हैं। म्यूजिक दिया था एल वैद्यनाथन। कर्नाटकी संगीतकार एल वैद्यनाथन ने ये malgudi days में संगीत दिया था। malgudi days में जो प्यारा बालक स्वामी नजर आया था, उनका ओरिजिनल नाम था मास्टर मंजूनाथ। उनके साथ दूसरा दोस्त जो राजन, उनका ओरिजिनल नाम था रोहित श्रीनाथ। और तीसरा दोस्त मणि, उनका ओरिजिनल नाम था रघुराम सीताराम। स्वामी के पिता के रोल में जो नजर आए थे वो फेमस एक्टर गिरीश कर्नाड थे, जिन्होंने बॉलीवुड के बहुत सारी फिल्में और सीरियलों में अभिनय किया था और लास्ट में सलमान खान के साथ भी उन्होंने फिल्मों में अभिनय किया था और 2019 में उनका देहांत हो गया। स्वामी के माताजी के रूप में जो किरदार निभाया था उनका नाम था वैशाली कसरवल्ली। वो कन्नड़ा की फेमस अभिनेत्री है, उनका भी देहांत हो गया है। स्वामी की दादी का किरदार जिसने निभाया था उनका नाम था सुहासिनी अदरकर। malgudi days में डायरेक्टर शंकर नाग ने भी रोल किया है। वेंकटेश के किरदार में नजर आए थे, वो थे malgudi days के डायरेक्टर शंकर नाग। और गुजराती अभिनेता हरीश पटेल भी बहुत सारे अलग अलग किरदार में नजर आए थे। और एक गुजराती कलाकार नजर आए थे, इनका नाम था नित्या, वो थे देवेन भोजानी। कन्नड़ा के बहुत ही फेमस एक्टर अनंत नाग भी अलग अलग रोल में नजर आए थे और वही लास्ट में यश की केजीएफ में भी नजर आए थे। आप उनको पहचान गए होंगे। malgudi days के जो स्केच वाले फ़ोटो आप देख रहे हैं, ड्राइंग वाले फ़ोटो, वो किसने बनाए थे? तो जिन्होंने ओरिजिनल पुस्तक लिखी है आर के नारायण, उनके ही भाई भारत के प्रसिद्ध कार्टूनिस्ट आर के लक्ष्मण, उन्होंने malgudi days के सारे स्केच बनाए हैं। malgudi days सीरियल में जो रेलवे स्टेशन दिखाया था वो कहाँ का था? तो ये जो रेलवे स्टेशन है वो कर्नाटक के पास शिमोगा जिला में एक अरासालू नाम का एक छोटा गांव है, वो अरासालू गांव का रेलवे स्टेशन malgudi days में हमको देखने को मिला था। और आज भी अरासालू में वहाँ बहुत ही सुंदर प्यारा मालगुडी का पूरा म्यूजियम बनाया है और पूरा सेट और पूरे स्केचेस, मूर्तियाँ, सब कुछ म्यूजियम में हमें को आज भी वहाँ देखने को मिलती है। तो malgudi days इतना प्यारा सीरियल, उसमें जो छोटी-छोटी कहानी दिखाई गई थी वो कहानी जब हम देखते हैं तो लगता है कि बिल्कुल हमारे वास्तविक जीवन की कहानी है। और हम सीरियल में इतने खो जाते हैं, ऐसा लगता है कि हम भी एक सीरियल का हिस्सा है। 1920 में, 1920 में जो स्वामी है, बालक स्वामी, उसने अपने इंटरव्यू में बताया था कि आज भी जब, आज भी मैं जब malgudi days की शूटिंग के दिन याद करता हूँ, हमारा बचपन याद करता हूँ, तो सच में मुझे रोना आता है। वो पुराने दोस्त याद आते हैं, कितना माहौल अच्छा था, कितने प्यारे दोस्त थे, कितने खुशी वाले हमारे दिन थे। आज भी बचपन देखते हमें याद आता है। तो malgudi days सीरियल हम जब भी देखते हैं तो हमें भी अपना पुराना बचपन याद आता है, पुराने दोस्त याद आते हैं। ज़िंदगी तो सबकी निकल रही है, लेकिन हमारे पास सिर्फ रह गई है तो ये सिर्फ हमारी याद है। तो ये एपिसोड आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताना।